आज के इस वीडियो में कोई भी हम लोग गेम प्ले नहीं करने वाले आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि सर्वाइव कैसे किया जाए सीजन 19 बोनस शेलेंज के अंदर वो भी सोलो के अंदर और मैं आपको यह जो टिप्स दूँगा यह आपको मेंली एक टिकेट य आपको बहुत सारी इंफॉर्मेटिव जो है चीजे हैं वो पता लगने वाले क्योंकि मैंने इतने सारे बोनस शेलेंज खेले हैं कि मुझे अब आइडिया हो चुका कि बंदे कैसे खेलते हैं और भाई बहुत ही बढ़िया वीडियो होने वाली है तो वीडियो के एंड तक मैं वहां से बाहर निकल पाया और कौन सी यसी गलतिया रही जो मैंने की और आप लोगों को नहीं कर इए तो गाई सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं कि ड्रोप लोकेशन जैसे ही आप लोग आपने लूट फिनिश की और आप लोग यहां से निकल रहे हो तो अभी सीन क क्या होता है कि आप लोगों में से बहुत सारे बंदे जो की काफी जादा एग्रेसिव होके खेलते हैं या फिर सोचते हैं कि वो काफी बंदा ओपन में है और आप लोग बीच में ही गाड़ी रोके उस पर फायर करने लिख जाते हो तो अब भी आपको कभी भी ऐसा नहीं करन करने का प्रेसिव होग और वहाँ से ही उसको बंदे को स्पोर्ट करने का ट्राय करते ले कि यहां पे आपको ऐसी गलती नहीं करनी है. मैं बुताता हूं क्यों कि अगर आप वहां पे रूख जाते तो वह बंदा भी वहीं पे hold करके रखता और आप भी वहीं पर फर्स जाते और जॉन के अंदर जो है अपना entry नहीं ले पाते टाइम से तो अभी scene के उता हूँ कि मैं पीछे की side आता हूँ और उसको ऐसा दिखाता हूँ कि मैं यहाँ से जा चुका हूँ और मेरी यह trick का कहने का मतलब यह था कि अगर आप लोग full on camp यहाँ पर करोगे कहीं दूर जागे उसको लगेगा कि आप लोग यहाँ पर नहीं हो तो full on open में आ जाता है बंदा और आप easily वहाँ पर tick down कर सकते हो बंदों को तो अभी आती है दूसरा point दूसरा point है कि जैसी बंदा आपके उपर rush करें क्योंकि वह काफी जादा aggressive है तो वह सीधा बंदा आपने उपर rush कर देता है तो अभी इस situation को कैसे handle करना है आपको directly उसकी तरफ बढ़ना है और full on aggression में जाना है तो यहाँ पर सबसे पहले मैं उसको bullet है आप ही उसको मारो वो आपको damage ना दे अगर उसने आपको पहले damage दे दिया तो वो बहुत जादा aggressive हो जाएगा और भाई अंधो की तरफ आपके उपर push कर देगा लेकिन अगर यहाँ पे आप लोग पहले उसको damage दे देते हो और फिर एक बार cover में आ जाते हो मतलब एक second के अगर आप pose ले ले लेते हो ना तो वहाँ पे वो बहुत जादा panic हो जाएगा और defensive mode में चला जाएगा क्योंकि भाई जैसे उसको दिखेगा उसकी HP बहुत low है तो वो एक दम से defensive mode में आ जाता है और मतलब बहुत जादा panic कर दे तो easy हो जाता है उसको मारना तो यहाँ पे अपनी जो second tip है यह बहुत तगडी काम करती है आप इसको जरूर ट्राइ करना तो guys यहाँ पे अपन लोग आ जाते है third point की तरफ जो कि है sniper का use यानि bolt action का use bonus challenge के अंदर तो कुछ लोग सोचते हैं कि यार bolt action लेना एक बेवकुफी है इसके अंदर bonus challenge के अंदर कि भाई यहाँ पे अपन लोग को close fight लेनी रहती है तो अपने को जादा powerful guns चाहिए है तो guys ऐसा बिल्कुल भी नहीं है अगर आप bolt action यूज करते हो तो मतलब मैं आपको सची बता रहा हूँ अगर आपकी थोड़ी से भी mid range fight रहना है तो वहाँ पे 99% chances आपके हो जाएंगे जीतने के चाहे बंदा कितना ही अच्छा spray क्यों ना देता हो तो यहाँ पे आपको मैं live example देता हूँ का वही गेम खतम हो जाता है तो अभी देखना मेरा गेम कैसे खतम करेगा तो देखो यहाँ पे मैंने इसको इतना damage दिया और सिर्फ यह एक bullet मारता है और यहाँ पे अपना गेम पूरा finish हो जाता है तो guys bolt action अगर आप लोगों के पास अच्छा scope है तो make sure करो कि आप लोग bolt action जरूर यूज करो तो guys यहाँ पे अपना next point आता है zone prediction को लिखे तो guys यह वाला example देखो आप तो यहाँ पे हम लोग जो है वो bonus challenge का ही gameplay है score के अंदर खेल रहे थे लेकिन हमारा zone prediction यहाँ पे बहुत ही जादा खराब हो जाता है और जो है यहाँ पे zone उस पार बन जाता है तो अभी scene क्या होते है यह देखो आप तो यहाँ पे अगर आपका zone prediction अगर अच्छा है अगर आप लोग एक ऐसी जिखे पकड़ लेते हो जहां से आपको movement नहीं देनी पड़ रही है हम लोग ने बहुत बंदे नोक किये यहाँ पर और देखो बंदे यहाँ पर cross कर जाते हैं लेकिन हम लोग यहाँ पर late करते थे काफी और अभी देखो zone के अंदर आपकी entry impossible हो जाए थी जैसे ही अगर आप लोगों का zone prediction बहुत ही गलत रहा तो आपकी पेटी बनना तो ते है देखो जरा तो गाइज कुछ ऐसी ही problem होती है अगर आपका zone prediction खराब है तो क्योंकि भाइज जो zone के अंदर बैठे हुए जो बंदे है न वो यसी मतलब टाक में रहते हैं कि कौन बंदा zone के भार से आ रहा है और उसको वो गिरा देते हैं easily तो गाइज अगर आप लोग पहले ही early rotations mark है अगर zone के अंदर अपनी position ले लेते हो न तो गाइज आपका game यहाँ पर पका है और game अगर आपको chicken dinner ना भी मिले तो अच्छे खासे kills आपको यहाँ पर मिल जाते हैं अभी देखो मैं यहाँ पर zone में entry लेने की try करता हूँ लेकिन बंदा जो है वो इतनी जादा गोलियां है आपर बरसाता है कि entry लेना ना मम्किन हो जाता है और solo के अंदर तो यह लगा लो कि आपका गलती scene हो जाते हैं क्योंकि भाई जाती है उसके बाद आती है असली main problem जो की है bandages जैसे ही आप लोग heal battle करो के bandages या फिर जो आपकी जो drink है वो उपर pop हो जाती है अपने आप और वहाँ पर आप लोग मर जाते हो तो क्योंकि मैं इतनी बार मर रहा हूँ इसलिए मुझे पता है तो आप लोग healing prompt को off करके ही heal battle ट्राइ करो और जैसे ही आप लोग देख रहे हो यहाँ पर ही मेरा बंदा जो heal battle कर रहा है यहाँ पर तो इसके साथ भी same problem होने वाली है अभी तो देखना जैसे ही यह आगे smoke कर देता है और भाई solo के अंदर तो बिना गाड़ी तो मतलब कोई मतलब बनता ही नहीं है तो guys अगर आप इन points को ध्यान रखते हो तो guys आपका जो chicken dinner है वो काफी हद तक secure हो जाता है और आप easily यहाँ पर काफी सारे जो है वो सिक्के कमा सकते हो तो guys अगर आपको यह video पसंद आई और वीडियो इंफोर्मेटिव लगी तो share कर देना अब दोस्तों के साथ मिलता हूं आपको एक new video के अंदर तब तक के लिए अलवीदा बाई बाई इसी के साथ आज की मजदूरी यहीं खतम करते हैं अगर तुम्हें वीडियो पसंद आई तो like मारो याद मुझे नहीं पता मुझे 2 million likes चीए कैसे ना कैसे करके मुझे चाहिए मुझे चाहिए चाहिए तो like मारो और अगर तुम लोग नए हो तो subscribe करो वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट भेक के मारो या फिर मुझे नहीं पता बस प्लिक हो जाना चाहिए अब मैं भी जा रहा हूँ मुझे पैसो के पीछे भागना है